बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, इस वीडियो में हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि हम एक infix expression को Postfix expression में कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो infix expression क्या होती है? ऐसी एक्सप्रेशन जिसमें ऑपरेंड साइड पे हो और ऑपरेटर मिड में हो, जैसे ए प्लस बी। अब इसमें ए और बी ऑपरेंड्स हैं और प्लस जो है वो ऑपरेटर है, तो इसे हम कहेंगे infix expression. जबकि ऐसी एक्सप्रेशन जिसमें ऑपरेटर्स जो है वो ऑपरेंड्स के बाद आए, वो Postfix expression कहलाती है। ह्यूमन जो है वो ज़्यादातर infix के साथ काम करते हैं, लेकिन जो कंप्यूटर है वो Postfix expression के साथ काम करना पसंद करता है। इसलिए हम infix को Postfix में ट्रांसलेट करना सीखेंगे कि कंप्यूटर ये काम कैसे करता है। अब इसमें सबसे पहले हमने करना यह है कि हमने एक टेबल ड्रॉ करना है जिसमें तीन कॉलम्स होंगे और कुछ रोज बना लें, जिसमें सबसे पहला कॉलम होगा रीडिंग करेक्टर का। हम उधर से एक एक करेक्टर रीड करेंगे और उसको हम ऐड करेंगे किसी तरीके से अपनी Postfix के अंदर। उसके हम रूल्स आगे जाके डिस्कस करते हैं। अब रूल ये है कि जब भी आपके पास कोई ऑपरेटर आएगा आप उसे स्टैक में लगाएंगे, और जब भी आपके पास ऑपरेंड आएगा आप उसको आ, मतलब Postfix में लगाएंगे। और जब भी पैरेंथेसिस आएगी, ओपनिंग पैरेंथेसिस स्टैक पे जाएगी, जबकि क्लोजिंग पैरेंथेसिस जब भी आएगी हम स्टैक से सारे ऑपरेटर्स निकाल के उनको Postfix में लगा दिया करेंगे। तो चलिए हम इसको प्रैक्टिकली देखते हैं। आपने सबसे पहले तो एक ब्रैकेट लगा लेनी है, छोटी ब्रैकेट हम लगा लेंगे और इसको हम स्टैक पे डाल देंगे। ये हमने खुद से लगाई है। अच्छा जी, उसके बाद हमने क्या करना है, इधर से हमने एक करेक्टर रीड करना है। अब सबसे पहला करेक्टर फिर एक छोटी ब्रैकेट है, तो हम ये पहला करेक्टर जो इतना सा है इसको रीड करेंगे। जब भी छोटी ब्रैकेट आया करेगी हम इसको स्टैक पे डाला करेंगे। एक ऑलरेडी मौजूद है, एक हम डाल देंगे। उसके बाद नेक्स्ट रीड करेंगे तो वो भी एक आ, मतलब छोटी ब्रैकेट है, तो इसको भी हम स्टैक पे डाल देंगे। अब स्टैक पे तीन छोटी ब्रैकेट्स हो गए। उसके बाद हम ए रीड करेंगे, ए रीड करेंगे, ये ऑपरेंड है, इसको हम अपने Postfix में डालेंगे और हमारी जो ब्रैकेटें हैं ये स्टैक पे जो कुछ भी पड़ा है वो एज it is आ जाएगा। उसके बाद हम नेक्स्ट करेक्टर जब रीड करेंगे तो वो हमारे पास प्लस रीड होगा। हम इस प्लस को जब रीड करते हैं तो ये चूंकि ऑपरेटर है तो इसको हम डालेंगे अपने स्टैक के ऊपर। उसके बाद हम नेक्स्ट करेक्टर रीड करेंगे तो वो बी रीड होगा। अब ये ऑपरेंड है तो इसको हम डालेंगे अपने Postfix के अंदर। ए ऑलरेडी मौजूद था, बी हमने लगा दिया, जबकि स्टैक के अंदर जो कुछ भी मौजूद था वो एज it is नीचे आ जाएगा।
उसके बाद हमने रीड की क्लोजिंग ब्रैकेट, बी के बाद आप देखें क्लोजिंग ब्रैकेट है, जब भी क्लोजिंग ब्रैकेट आएगी तो उसकी ओपनिंग ब्रैकेट तक जितने भी ऑपरेटर्स हमारे पास पड़े होंगे वो हम उठा के लगा देंगे Postfix के अंदर। अब आप देखें ये क्लोजिंग ब्रैकेट आई है, अब हमने वापस चलना है और एक एक को उठा के हमने स्टैक में लगाते जाना है। जब ये लगाया तो ये खत्म हो गया, आगे आगे ओपनिंग ब्रैकेट, इसको ये दोनों का अब एक पेयर है, ये मैच हो जाएगा, तो हम ओपनिंग ब्रैकेट को खत्म कर देंगे और ऑपरेटर को Postfix में लगा देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा प्लस था, यहाँ पे जो हमारा प्लस था, आप ऊपर वाली लाइन में देख सकते हैं, वो चला गया Postfix में और ब्रैकेट खत्म हो गई, और बाकी जो कुछ बचा वो अगेन स्टैक में है। उसके बाद हमारे पास एक ऑपरेटर रीड हुआ है, स्लैश ऑपरेटर है, तो इसका क्या करेंगे, इसको स्टैक में लगाएंगे। तो हमारी Postfix बने वही रही, जबकि स्टैक के ऊपर हमने अपना ऑपरेटर भी लगा दिया। नेक्स्ट हम रीड करेंगे तो एक ओपनिंग ब्रैकेट रीड होगी, इसको भी हम स्टैक में लगाएंगे। नेक्स्ट जब हम जाएंगे तो ब्रैकेट के बाद हमारे पास सी रीड होगा, हम सी रीड करेंगे। अब ये ऑपरेंड है तो ये लग जाएगा हमारी Postfix के अंदर, और, और जो हमारा स्टैक है वो एज it is रह जाएगा। उससे नेक्स्ट लाइन पे जब हम जाएंगे तो हमारे पास रीड होगा प्लस, प्लस को रीड करके अब ऑपरेटर है तो हम इसको लगाएंगे स्टैक के अंदर। और सॉरी ये छोटी सी मिस्टेक हुई, मैं इसको ठीक कर देता हूँ। अच्छा जी, प्लस रीड हुआ है तो इसको हम लगाएंगे अपने स्टैक के अंदर। उसके बाद जब हम आगे जाएंगे तो हमारे पास क्या रीड होगा, प्लस के बाद है हमारे पास डी। जब डी रीड होगा तो हम उसको, ये चूंकि ऑपरेंड है तो इसको हम लगाएंगे अपने Postfix के अंदर और स्टैक हमारा एज it is रह जाएगा। उसको जब आगे जाएंगे तो फिर क्लोजिंग ब्रैकेट आई, और हमने देखा कि जब भी क्लोजिंग ब्रैकेट आएगी हम स्टैक से ऑपरेटर्स निकाल निकाल के Postfix में लगाने शुरू कर देंगे अनटिल के उसकी ओपनिंग ब्रैकेट आ जाए। तो ये तो ऑलरेडी Postfix में मौजूद था, A B plus C D. अब इधर से जब हम चलते हैं तो पहले हमें मिलता है प्लस, वो हम प्लस यहाँ लगा देंगे, इधर से प्लस रिमूव हो गया। उसके बाद हमें मिल गई ओपनिंग ब्रैकेट, तो ओपनिंग ब्रैकेट को भी रिमूव कर देना है और बाकी जो कुछ बचा उसको ला के हमने स्टैक में ही रख देना है। तो दोस्तों इस तरह से जब भी हमारे पास ऑपरेंड आया करेगा A B C D E F G H K, इसको हम Postfix में लगाया करेंगे। जब भी हमारे पास ओपनिंग ब्रैकेट आया करेगी उसको हम स्टैक में लगाया करेंगे। इस तरह जब भी ऑपरेटर आया करेगा उसको भी स्टैक में लगाएंगे। और जब हमारे पास क्लोजिंग ब्रैकेट आएगी तो हम स्टैक से ऑपरेटर्स निकाल निकाल के Postfix में लगाएंगे अनटिल कि हमें ओपनिंग ब्रैकेट मिल जाए। अच्छा, अब इसके बाद देखें इसको हमने रीड कर लिया हुआ है, इसके बाद है हमारे पास डॉलर साइन। तो डॉलर साइन चूंकि एक ऑपरेटर है तो डॉलर साइन चूंकि एक ऑपरेटर है तो हम क्या करेंगे, जो कुछ Postfix में वो एज इट इज रह जाएगा हमारा, और इसको हम जाके स्टैक के अंदर लगा देंगे। अच्छा जी, उसके बाद डॉलर से आगे बढ़ते हैं तो ओपनिंग ब्रैकेट आ जाती है। ओपनिंग ब्रैकेट में ये होगा कि ओपनिंग ब्रैकेट हमारी स्टैक में लगेगी, तो Postfix एज इट इज, और स्टैक के अंदर जाके हम अपनी वो लगा लेंगे जो हमारे पास ओपनिंग ब्रैकेट आई है। उसके बाद जब आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास ई आता है, तो हमने ई रीड किया। ई रीड करके हमने क्या करना है, इसको Postfix में लगाना है। तो ऑलरेडी जो कुछ Postfix में था वो हम नीचे कॉपी कर लेते हैं और उसके बाद हम इसके अंदर ई लगा देते हैं और हमारा stack as it is copy हो जाएगा। ई के बाद हम जब आगे रीड करते हैं तो हमारे पास स्लैश आ गई, हमने स्लैश को उठाया। अच्छा जी, तो हमारे पास स्लैश आई थी तो हमने अपने Postfix as it is copy कर ली, स्टैक को भी कॉपी कर लिया। अब आप देखें ऑपरेटर है तो कहाँ लगेगा, ये हमारे स्टैक के अंदर जाके लग जाएगा। तो स्लैश को हम यहाँ पे लगाएंगे। उसके बाद जब हम उससे आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास एफ रीड होता है। अब एफ ऑपरेंड है तो ये Postfix के अंदर लगेगा, तो हम इसको यहाँ पे लगा लेते हैं। बाकी Postfix as it is copy और एफ लगा दिया हमने साथ, और stack as it is copy हो जाएगा। अब जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास क्लोजिंग ब्रैकेट रीड होती है। अब क्लोजिंग ब्रैकेट को जब हम रीड करेंगे तो क्या होगा, आ, हम स्टैक से ऑपरेटर्स निकाल के उनको लगाएंगे हम अपनी Postfix के अंदर। इतनी Postfix ऑलरेडी थी। अब जब हम बैक रीड करना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमें स्लैश मिलती है, हम उसको लगा देते हैं, उसको इधर से रिमूव कर दिया। उसके बाद हमारी ये जो क्लोजिंग ब्रैकेट है ये भी रिमूव हो जाएगी। अच्छा जी, ये चीज़ तो हमने ली कर। उसके बाद क्या करना है, नेक्स्ट हम रीड करें, बाकी जो कुछ स्टैक में बचा वो एज इट इज रह जाएगा। अच्छा जी, बाकी जो कुछ स्टैक में बचा वो एज इट इज रह जाएगा। अब उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो हमें दूसरी क्लोजिंग ब्रैकेट मिलती है, तो हम क्या करेंगे, हम क्लोजिंग ब्रैकेट रीड करेंगे। अब हमें पता है कि क्लोजिंग ब्रैकेट जब भी रीड करनी है तो क्या करना है, आ, उसका ओपनिंग ब्रैकेट तक के जितने ऑपरेटर्स हैं वो उठा उठा के हमने इसके अंदर लगा देने हैं अपने Postfix के अंदर, और वो लगाने भी रिवर्स ऑर्डर में। तो पहले डॉलर साइन इधर से रिमूव किया और इधर लगा दिया, उसके बाद यहाँ से बैक स्लैश रिमूव, स्लैश रिमूव की और उसको भी इधर लगा दिया, और इसकी जो ओपनिंग ब्रैकेट है वो भी खत्म कर दी। अच्छा जी, मैं ना हमारी एक्सप्रेशन थोड़ी शॉर्ट कर रहा हूँ, ये जो लास्ट वाला ये मैं रिमूव कर रहा हूँ, मतलब एज इट इज आगे बढ़ते जाना है। अब जब हम यहाँ पे आ गए तो हमारे पास बाकी क्या बचा, हमारे पास बाकी क्या बचा, वो एक आ, वो ब्रैकेट रह गई और उधर से हमारी जो एक्सप्रेशन है वो ख़त्म हो गई। अब हम एक क्लोजिंग ब्रैकेट अपने पास से रीड करेंगे और ये जो हमारी एक्सप्रेशन होगी एज it is ही आ जाएगी और स्टैक जो है चूंकि उसमें कोई ऑपरेटर नहीं है तो स्टैक एम्प्टी हो जाएगा। यहाँ आप लिख देंगे स्टैक एम्प्टी और हमारी जो infix है वो Postfix में ट्रांसलेट होगी। इसके नीचे आप लिख सकते हैं कि जी ये मेरी रिक्वायर्ड Postfix है। ये था जी आपका infix to postfix conversion. कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप लिंक मौजूद है, आप उस पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं या कमेंट्स के ज़रिए कांटेक्ट कर सकते हैं, जैसे आप कन्वीनियंट फील करें। तो अपनी राय ज़रूर दीजिएगा और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह जल्द ही किसी नए ट्रिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।